कक्षा छः, गरिमा, पाठ सात, कर दिया कमाल। रचिता, झूलन गोस्वामी। आप जानते ही हैं, कभी यह कहा जाता था, पढ़ोगे, लिखोगे, बनोगे नवाब, खेलोगे, कूदोगे, बनोगे खराब। अब समय बदल गया है, अब खिलाड़ी भी प्रसिद्धि और पैसा दोनों कमाने लगे हैं। खेलों में और भी कई तरह के रोज़गार मिलने लगे हैं। खिलाड़ी अपने साथ साथ देश का नाम भी रोशन करते हैं। पाठ प्रवेश। झूलन गोस्वामी भारतीय महिला क्रिकेट टीम की सदस्य रही हैं। इस खुले पत्र में झूलन ने खेलों के प्रति अपनी रुचि और रुझान के बारे में बताया है। अपने बचपन में प्रसिद्ध खिलाड़ी होने तक की उनकी यात्रा कैसी रही, आइए स्वयं झूलन के शब्दों में उन्हीं से जानते हैं। दोस्तों, मेरे बचपन के दिन बहुत ही मज़ेदार गुजरे। मेरा जन्म कोलकाता में हुआ। बचपन में मैं बहुत ही शैतान हुआ करती थी। मैं अपने आप में मस्त और खुश रहने वाली लड़की थी। मेरे बचपन की शैतानियाँ और बातों को मेरे माता पिता आज भी याद करके मुस्कुराते हैं। बापूजी बालिका विद्या मंदिर में बीते दिन भी बहुत ही अच्छे रहे। बचपन से मेरे मन में क्रिकेट की बातें दौड़ती रहती थीं। मुझे आउटडोर खेल ही पसंद थे और मैं हमेशा मैदान में दौड़ लगाने और कोई खेल खेलने के बारे में सोचा करती थी। दोस्तों 1997 में मेरे जीवन में एक टर्निंग पॉइंट आया। एक दिन मैं टीवी पर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की महिला टीमों के बीच वर्ल्ड कप फाइनल मैच देख रही थी। इस मैच को देखकर मैंने अपने मन में पक्का इरादा कर लिया कि मुझे क्रिकेटर ही बनना है। इसके पहले तक मैं दूसरे खेलों में हाथ आजमा लेती थी। माता पिता को यह समझाना कठिन था कि लड़कियाँ भी क्रिकेट खेल सकती हैं। इसके लिए मेरे कोच स्वप्न संधू ने मदद की। उन्होंने मम्मी पापा से बात की और उन्हें भरोसा दिलाया कि यह लड़की अच्छी क्रिकेटर बन सकती है और क्रिकेट में भविष्य बनाया जा सकता है। इसके बाद मैंने पूर्णिमा राव से बहुत कुछ सीखा, क्योंकि वे मेरी आदर्श थीं। अच्छा क्रिकेटर बनने के गुण मुझे उन्हीं से मिले। शुरुआत में क्रिकेट की प्रैक्टिस और पढ़ाई साथ साथ करना मुश्किल होता था, पर मैं अपने अध्यापकों को इसका श्रेय देना चाहूँगी। उनकी वजह से मैं पढ़ाई और क्रिकेट दोनों में अच्छा कर सकी।
मुझे संगीत सुनने और फ़िल्में देखने का बचपन से बहुत शौक़ रहा। जब मैं थोड़ी बड़ी हुई तो लोगों की सफलता की कहानियों में भी रुचि जागृत हुई। दूसरों के जीवन की कहानी पढ़कर मैंने यह सीखा कि किसी भी काम में सफलता पाने के लिए उसमें खूब मन लगाना होगा। जितना ज़्यादा मन लगाकर काम करेंगे, सफलता उतनी ही जल्दी आपके पास चली आएगी। दोस्तों, बचपन में मैं फुटबॉल और बैडमिंटन खेलती थी और वॉलीबॉल की भी अच्छी खिलाड़ी थी। अपने मोहल्ले में मैं ऐसी अकेली लड़की थी जो लड़कों की टीम में फुटबॉल और क्रिकेट खेलती थी। लोग कहते थे कि यह लड़की तो पक्की खिलाड़ी बनकर ही रहेगी। यह बात लोग खींच कर बोलते थे या फिर मेरा हौसला बढ़ाने के लिए, यह तो मुझे पता नहीं, पर मैंने खेलों में रुचि बनाए रखी। यही कारण है कि मैंने भारतीय महिला क्रिकेट टीम में शामिल होने की उपलब्धि हासिल की। मेरे माता पिता कहते हैं कि हमारी लड़की बहुत बहादुर है, पर दोस्तों, इस बहादुर लड़की को सांप से बहुत डर लगता है। मेरे भाई ने मुझे नकली भूत बनकर भी बहुत डराया है। यूँ तो मेरी बहुत सी सहेलियाँ हैं, पर मेरे माता पिता मेरे सच्चे साथी हैं। वे मुझे बहुत प्यार करते हैं। माता पिता की हर सलाह हमारे लिए बड़े काम की होती है। उनकी सलाह ज़रूर माननी चाहिए। माता पिता से अगर अच्छी दोस्ती हो जाए तो बहुत सी बातें हमारे लिए आसान हो जाती हैं। इसलिए माता पिता का आदर करना चाहिए और उनसे सलाह लेते रहना चाहिए। उनके पास हमें बताने के लिए बहुत कुछ होता है, अगर हम सुनना चाहें तो। मैं मानती हूँ कि अब आप सब भी ऐसा ही करते होंगे। जो बच्चे माता पिता से रूठ जाते हैं, उन्हें तुरंत सुलह कर लेनी चाहिए, क्योंकि हमें इस दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार तो माता पिता ही करते हैं ना। आपकी झूलन गोस्वामी।